Welcome to Indian Tadka. आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रही हूँ चटपटी डिलीशियस खट्टी मीठी कैरी की सब्जी की रेसिपी। कच्चे आम की सब्जी भी बोल सकते हो आप इसे। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस सब्जी की रेसिपी है और मिनटों में बन करके तैयार हो जाती है। तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा। रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो यहाँ मैंने सबसे पहले 250 ग्राम ही कैरी ली है, कच्चे आम लिए हैं जिन्हें आपको कट कर लेने हैं। क्वांटिटी आप अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर आपको गैस पर एक पैन लेना है और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल ऐड किया है, आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं इस रेसिपी के लिए। तेल के अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे जीरा। आधा छोटी चम्मच ही आपको सौंफ ऐड कर लेनी है। थोड़े से आपको मेथी के दाने ऐड कर लेने हैं वन फोर्थ टेबल स्पून के करीब। थोड़ी सी कलौंजी ऐड कर लेंगे और यहाँ पर आप थोड़ी सी हींग भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही ऐड करेंगे दो लौंग और एक तेज़पात। जब आप ये सभी मसाले डालें तो क्या तो आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर लें या फिर ऑफ कर दें तेल के अच्छे से गर्म हो जाने के बाद, और सभी चीज़ें ऐड करने के बाद फिर से ऑन कर लें और बिल्कुल लो कर लें। अब आपको इसमें ऐड करनी है कैरी जो हमने कट करके रखी थी। पहले मैंने कैरी को पील ऑफ कर लिया था, उसके बाद इस तरह से स्लाइसेस में कट कर लिया है। आप इसे किसी भी साइज और शेप में कट कर सकते हैं। लगभग एक से दो मिनट के लिए आपको इसे इस तरह से लगातार चलाते हुए बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे हल्का सा पका लेना है, हल्का सा सेलो फ्राई कर लेना है मसालों के साथ। और कुछ देर के बाद अब आपको इसमें ऐड करने हैं ड्राई मसाले। ऐड करना है हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून धनिया powder, one teaspoon red chilli powder और वन टीस्पून ही हम यहाँ पर नमक ऐड कर लेंगे। हाफ टी स्पून आपको इसमें किचन किंग मसाला ऐड कर लेना है। अब आपको इन सभी ड्राई मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए कुछ देर के लिए इसी तरह से चला लेना है पैन में। और थोड़ी देर के बाद आपको इसमें ऐड कर लेना है पानी। तो मैंने यहाँ पर हाफ गिलास पानी ऐड किया है। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा पतली और ज़्यादा चाहिए तो आप इसमें एक गिलास पानी भी ऐड कर सकते हैं। और हाफ गिलास पानी एकदम परफेक्ट है और ठंडी होने के बाद इसकी जो थिकनेस है वो एकदम बढ़िया हो जाएगी इतने पानी में। पानी ऐड करने के बाद पानी में इस तरह से उबाल आ गया है। अब आपको इसे तब तक पकाना है जब तक कि जो ये कैरी है वो पक नहीं जाती, सॉफ्ट नहीं हो जाती, तब तक आपको इसे पका लेना है। और ये ज़्यादा टाइम नहीं लेती है, जल्दी ही पक कर के तैयार हो जाती है। और थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे जो कैरी है वो पूरी तरह से पक गई है। आप इसका टेक्सचर देख पा रहे हैं, कैरी एकदम सॉफ्ट हो गई है। तो जब कैरी पूरी तरह से पक जाती है तब आपको इसमें ऐड करना है दो टेबलस्पून चीनी। साथ ही ऐड करेंगे 50 ग्राम क्रश किया हुआ गुड़। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि सब्जी के पूरी तरह से पक जाने के बाद ही आपको इसमें गुड़ चीनी ऐड करनी है। अब आपको इसे हल्का मेल्ट होने तक पका लेना है, लगभग दो मिनट के लिए पकाना है, ज़्यादा भी नहीं पकाना है। मीठा डालने से आपकी सब्जी एकदम चटपटी, खट्टी मीठी, डिलीशियस बनेगी, जो बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आएगी। ये सब्जी पूरी पराठे के साथ, रोटी के साथ, सभी के साथ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। आप इसे ट्रेवल के टाइम भी ले सकते हैं।
बहुत ज़्यादा बढ़िया लगेगी और ये काफ़ी लंबे समय तक चल जाती है, ख़राब नहीं होती जल्दी से। आप इस सब्जी को हफ्ते भर तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। तो जो गुड़ और चीनी हमने ऐड की थी वो पूरी तरह से मेल्ट हो गए हैं। तो ये हमारी सब्जी जो है वो बन करके तैयार हो गई है। अब आपको गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है और गर्मा गर्म आप इस सब्जी को टेस्ट करके देखिएगा, बहुत ज़्यादा डिलीशियस बनेगी। ये सब्जी ठंडी होने के बाद तो और भी ज़्यादा बढ़िया लगती है। और दोस्तों, अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है या फिर कोई और नई रेसिपी जानना चाहते हैं तो उसके लिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। मैं आपके लिए वो नई रेसिपी भी ज़रूर लाऊंगी। और हाँ, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करिएगा। Thanks for watching.